हम सिरी राम की तुमको भगतों कथा सुनाते हैं, पावन कथा सुनाते हैं, लेके जन्म अयोध्या में स्री राम जो आते हैं, हम कथा सुनाते हैं हम सिरी राम की तुमको भगतों कथा सुनाते हैं, पावन कथा सुनाते हैं, लेके जन्म अयोध्या में स्री राम जो आते हैं, हम कथा सुनाते हैं जो सुमर राम का नाम, बन जाते बिगड़े का जो सुमर राम का नाम, बन जाते बिगड़े का वैवसवत मनुजी ने बसाया था कउशल परदेश, पावन सर्यू नदी कटटे और खंडे हैं भारत देश कितने ही प्राकर्मी राजा उनके वनसज थे, उन्ही में से तो राजा दशरत भी हैं एक हुए वेदों के ग्याता थे राजा धर्म के रक्षक थे, बड़े दयालो रण में कुशल और प्रैजा पालक थे इश्वर की भगती करना उन्हें बड़ा ही भाता था उनके राज में प्रजा को कोई कष्ट न आता था जैसे राजा दशरत थे वैसा सब चाहते हैं पावन कथा सुनाते हैं लेके जन मायोध्या में श्री राम जवाते हैं हम कथा सुनाते हैं जो सुमर राम का ना बन जाते बिगड़े का कर असना ने एक दिन राजा लगे देखने दर पड़े जो सुमर राम का ना बन जाते बिगड़े का कर असना ने एक दिन राजा लगे देखने दर पड़े श्वयत बाल कुछ आए नजर कभी जो ये श्याम वर्ण लगे सोचने राजा धलने लगा मेरा योवन निह संतान हु मैं ना जाने अब तक किस कारण जो न हुई संतान कौन मेरा वन्स चलाएगा कौन मेरा उत्राधी कारी बन कर आएगा इतना सोच के राजन ने विद्वान है बुलवाएए लगे पूछने राजा कौन सयत ने किया जाएए पुत्रे श्ठी अग कर लो पंडित ये बत लाते हैं पावन कथा सुनाते हैं लेके जन्म अयोध्या में श्री राम जो आते हैं हम कथा सुनाते हैं जो सुमर राम का नहां बन जाते बिगडे का जो सुमर राम का नहां बन जाते बिगडे का अपने कुल गुरु वशिष्ठ को फिर तो दश्रत ने बुलवाया अपने मन का सारा भेद फिर उनको बतलाया गुरु वसिष्ठ भी हुए अतिप्रैसन मनो काम ना जा पुत्रेष्ठी यग्य करने का है किया विधी विधा बड़ी मनो रम यग शाला का फिर निर्माल कराया शाम बल्ड का एक गोडा भी गुरु जी ने मंगवाया अपनी तीनो रानियों को राजन ने खबर सुनाई सुनकर के तीनो ही रानी मन में है हर शाई विधी विधान से यग प्रारंभ फिर करवाते हैं पावन कथा सुनाते हैं लेके जन्म अयोध्या में श्री राम जुआते हैं हम कथा सुनाते हैं जो सुमर राम का ना बन जाते बिगड़े का जो सुमर राम का ना बन जाते बिगड़े का विध्वान तपस वीरिजी मुनी गड़ कितने यग में आएं पवित्र मंत्रों चारण के संग यग रहे करवाएं सब के साथ में राजाने हैं मधुर्व्योहार किया यग्य में जितने ग्यानी पथारे हैं आभार किया रिसियों के सानित्थ में जब यग्य हुआ संपन भेट किया राजन ने सबको बड़ा ठाने और धन यग्य प्रसाद चढ़ा के राजन ने सब में बटवाया अपनी तीनों रानियों को भी है परसाद खिलाया होंगे पुत्र चार उन्हें पंडित बतलाते हैं पावन कथा सुनाते हैं लेके जन्म अयोध्या में श्रीराम जो आते हैं हम कथा सुनाते हैं जो सुमर राम का नाम बन जाते बिगले का जो सुमर राम का नाम बन जाते बिगले का चैत्र मास के सुकल पच्छ की आई नौमित थी गर्भ से कौशल ल्या के घड़ी ये राम जन्म की थी शामवर्ण के पुत्र हुए हैं बड़े ही तेजस्वी सुनकर बड़े ही हुए प्रसन राजा दसरत जी फिर तो रानी कैकेई को भी एक पुत्र हुआ रानी सुमित्रा ने भी दो पुत्रों को जन्म दिया हर सोलास में सारी नगरी कर रही मंगलगान सबको ही राजा दसरत ने दिया उचित है दान नाम करण फिर पुत्रों का राजन करवाते हैं पावन कथा सुनाते हैं लेके जन्म योध्या में स्री राम जो आते हैं हम कथा सुनाते हैं जो सुमर राम का नाम बन जाते बिगड़े कां जो सुमर राम का नाम बन जाते बिगड़े कां गुरु देव ने बड़े पुत्र को राम चंद्र दिया नाम भरत नाम दे कर मंजले को कर दिया है सुभकां रानी सुमित्रा के पुत्रों की फिर बारी आई लच्छमन और सत्रो घन नाम रख कर है रीत निभाई बीते समय के साथ में पुत्र होने लगे बड़े तीनों लोक में चर्चे दसरत पुत्रों के होने लगे जाने लिया ये भोले ने आगे विष्णों के अवतार बाल रूपी दर्शन करने का मन में है विचार बन के मदारी भोले अयोध्या नगरी आते हैं पावन कथा सुनाते हैं लेके जन्म अयोध्या में ती राम जो आते हैं हम कथा सुनाते हैं जो सुमर राम का नाम बन जाते बिगड़े का जो सुमर राम का नाम बन जाते बिगड़े का भोले बने मदारी वानर बन गए हैं हनुमान गली गली लग खेल दिखाने वो तो आयोध्या आन सिरी राम ने भी वानर का खेल देखना चाहा राजात अश्रत ने हैं उनको महलों में बुलवाया देखा खेल जो आनर का तो हुए बड़े प्रैसन भक्त और भगवान का देखों कैसे हुआ मिलन सिरी राम ने जिद करके वो वानर रखना चाहा राम दर्स को भोले ने ये सारा खेल दिखाया करदर्शन स्री राम के वो कैलाश को जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं लेके जन्मा योगा में स्री राम जो आते हैं हम कथा सुनाते हैं जो सुमर राम का ना बन जाते बिगड़े का जो सुमर राम का ना बन जाते बिगड़े का सिच्छा ग्रहण की बारी आई चारो भाईयों की मात पिता और गुरु सेवा में बड़े वोलीन हुए सीख लिए हैं पाठ सभी एक बार जो बता दिये राम चंद्र बड़े भाई सारे ही कामों में निपुड तीनों छोटे भाई करते उनका अनुसरण चारो तरफ ही फैल गई फिर तो उनकी ख्याती उनके विवाह की अब राजा दशरत की इक्छा थी गुरु वसिष्ठ को अपने मन की बात बताते हैं पावन कथा सुनाते हैं लेके जन्ना योध्या में श्री राम जुआते हैं हम कथा सुनाते हैं जो सुमर राम का ना बन जाते बिगडे का जो सुमर राम का ना बन जाते बिगडे का लेकिन बीच में द्वार पाल संते साल आए हैं विस्वा मित्र राजन आपके बार पे आए हैं सुनकर विस्वा मित्र नाम बड़ दसरत जी हर साएं आदर सहित उन्हें दरबार मिलेकर हैं आएं बोले आपके दरसन से हैं हम सब धन्य हुए हुआ राज दरबार भी पावन आपके चरण छुए आने का पर्योजन मुनिवर अब तो आप बताएं खुद को भिछा दू मैं चरणों में अगर आप चाहें विश्वा मित्र राजन को फिर ये बत लाते हैं पावन कथा सुनाते हैं लेके जन्मायोत्या में शिरी राम जवाते हैं हम कथा सुनाते हैं जो सुमर राम का ना बन जाते बिगड़े का जो सुमर राम का ना बन जाते बिगड़े का बोले विश्वा मित्र हे राजन मुझे को पता ये हैं रिसिमुनियों को रगुकुल करता आया सहायता है जो मैं मांगने आया हूँ देना है बड़ा कथिन मांगने से पहले राजन तुम्हे देना होगा वचन बोले दस्रत हे मुनिवर तुम मांगो निह संकूत प्राड जाए पर वचन न जाए है रगुकुल की सोच बोले विस्वा मित्र मुझे करना है यग अनुष्ठान मारिच और सुबाहू तानों विगन करे है आन यग्य हो पूड इसलिए हम राम को चाहते हैं पावन कथा सुनाते हैं लेके जन्म अयोधा में स्रीराम जुआते हैं हम कथा सुनाते हैं जो सुमर राम का ना बन जाते बिगडे का जो सुमर राम का ना बन जाते बिगडे का राम को मांग लियां तो राजा दसरत भी चकराएं ले राम बिना हे मुनिवर मुझसे जिया ना जाएं चाहों तो मैं चलू अभी ले करके सेना साथ अभी राम तो है बालक ना इनकी कुछ आउकार कैसे मुकाबला उन दुष्टों का ये कर पाएंगे क्या होगा जो उनसे युद्ध में हारे जाएंगे सुनके विस्वा मित्र को ये आया है बड़ा ही क्रोध बोले इनकी शक्ती का तुमको भी नहीं है बोध राम लखन को अपने साथ फिर वो ले जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं लेके जन्म अयोध्या में स्री राम जो आते हैं हम कथा सुनाते हैं जो सुमर राम का नहां बन जाते बिगड़े काम रिस्विस्वा मित्र के संग आ गए हैं दोनों भाई अती बला और बला नाम की विद्या भी पाई बोले मुन की ये विद्या ये जो भी पाता है इस संसार में स्रेष्ठ पुरुस फिर वो कहलाता है सर्यू नतीक टट पर फिर डाला है डेरा आन राम लखन से बोले कर लो तुम असना नोरधा करके फिर जल पान भी थोड़ा कर ले ना विश्राम लेकिन गुरु सेवा को समझा पहला उन्होंने काम करके गुरु की सेवा फिर विश्राम को जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं लेके जन्म अयोध्या में स्री राम जो आते हैं हम कथा सुनाते हैं जो सुमर राम का नाम बन जाते बिगड़े काम प्लात काल फिर गुरु के संगे वो सर्यों टट आयें जो सुमर राम का नाम बन जाते बिगड़े काम प्लात काल फिर गुरु के संगे वो सर्यों टट आयें एक वनवासी मुनी देख उन्हें नौका है लाएं तीनों बैठे नोका में फिर करली नदियां पा मुनिवर ने है फ्रकट किया उनका ही बड़ा अभा सिरी राम ने देखा के घन घोर बड़ा है वन गुरुवर जी से लगे पूछने वो इसका कारण बोले ताड का नाम राच्छ सीने है कहरढाया जितने यह मानों थे सब को मार के है खाया कर दो वध तुम ताड कका हम यही चाहते हैं पावन कथा सुनाते हैं लेके जन्मायोध्या में स्री राम जो आते हैं हम कथा सुनाते हैं जो सुमर राम का नाम बन जाते बिगड़े कां बोले राम की स्त्री तो बड़ी होती है को मल ताड का राक्चसि में है कहां से आया इतना बल विश्वा मित्र ने उनको फिर किस्सा सभी सुनाया रिसिमुनियों पे ताड कने है कितना कहर बर पाया करने को वध सिरी राम फिर हो गए हैं तैयार देख ताड का उनको आई करती चीख पुकार सिरी राम ने उन पे कर दी फिर तो वाड वरसा देख युद्ध कौसल भईया का लखन रहे हर शाँ सिरी राम फिर ताड का को पर नोक पठाते हैं पावन कथा सुनाते हैं लेके जन्मा योध्या में श्री राम जुआते हैं हम कथा सुनाते हैं जो सुमर राम का नाम बन जाते बिगडे का जो सुमर राम का नाम बन जाते बिगडे का विश्वा मित्र बैठ गए हैं फिर तो यग्य करने करना चाहां भंग था मारिच और सुबाहों ने अपनी माया का दोनों ने ऐसा जाल फैलाया यग साला पे है आकास से मदिरमा से बरसाया लेकिन सुरी राम ने उनकी ना चलने दी चाया राम के हाथों आया उन दोनों भाईयों का का राम लखन को विश्वा मित्र फिर तो गले लगाएं बाले कांड ये डी अस पालन है स्रध्धा से गाएं होजी सुरेस भी राम चरण में सीस जुकाते हैं पावन कथा सुनाते हैं लेके जन्म आयोध्या में स्री राम जुआते हैं हम कथा सुनाते हैं जो सुमरिराम का ना बन जाते बिगडे का ना